Hi everyone, welcome back to First Investment. My name is shivansh bhasin. So एक स्पेशल अनाउंसमेंट है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। बहुत ज़्यादा अच्छी अनाउंसमेंट है, आप लोगों के लिए फेवर पे ही अनाउंसमेंट है। और अगर आपको ये अनाउंसमेंट पसंद आती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करेगा सपोर्ट देने के लिए, और चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर सकते हैं। सो अनाउंसमेंट किस तरीके से है और क्या है, इसके पीछे का एक रीज़न है, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। दो मिनट लगेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा अच्छी है आप लोगों के लिए। सो, जैसा कि आप लोगों को पता है, ये वाला जो मंथ है, इस मंथ पे मैं एक हफ्ते के लिए वेकेशन पे चला गया था। उसके पहले जो मंथ की स्टार्टिंग का वीक था, वहाँ पर आपको पता है कि जो मेरा सिस्टम है वो करप्ट हो गया था एंड वहाँ पर बहुत डॉक्यूमेंट्स और फाइल्स थी जो कि करप्ट हो गई थी और वहाँ पर मेरे थोड़ा बहुत टेंस था। इसके अलावा मार्केट इस वाले महीने बहुत ज़्यादा डाउन भी रही, तो हमारे स्विंग ट्रेड्स थे वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाए। ये जो अभी मैं बात कर रहा हूँ, ये मैं बात कर रहा हूँ अपने मेंबर्स की और खुद पर्सनली अपनी, मेरे मेंबर्स जो मेरे एवरी मंथ कॉल्स लेते हैं, ठीक है। ये आप लोगों के लिए भी है, डोंट वरी, ये सबके लिए है, ठीक है, जो मैं अभी बात करने वाला हूँ। हुआ क्या, तो मेरे माइंड में आया कि यार उन लोगों ने पैसे दे रखे हैं एंड उन लोगों को इस तरीके से बढ़िया तरीके से इस मंथ सर्विस प्रोवाइड नहीं हो पाई। कुछ कुछ पर्सनली मैं खुद भी नहीं ले पाया, मतलब मेरे पास भी टाइम नहीं हो पाया, मैंने कुछ लिए तो मेरे भी स्टॉप लॉसेस हिट हुए, जैसे कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करते रहा। अब एक्चुअल में यार अगर कोई पैसा किसी को दे रहा है, किसी भरोसे में दे रहा है, और अगर यार उसे एक सेटिस्फैक्शन नहीं मिल पा रही है, सो वहां पर जो ट्रस्ट होता है ना, जो एक बॉन्ड होता है, तो वो बॉन्ड खत्म होने लग जाता है, ठीक है। तो मैं वो बिल्कुल भी नहीं चाहता। मैं नहीं चाहता कि जो मेरे कम्युनिटी है और जो मैं हूँ, हम लोग अलग हों। चार पाँच हज़ार लोग हैं जो बस मेरी videos on a regular basis देखते हैं, अगर उसमें से भी कम होना स्टार्ट हो जाएंगे, मतलब वो मेरे लिए अच्छी बात नहीं है, ठीक है। इतनी मेहनत से मैंने ये एक बेस अस्सी हज़ार सब्सक्राइबर्स का खड़ा करा, जिसमें से पाँच हज़ार या चार हज़ार मेरे साथ हैं, जो मेरी हर बात मान रहे हैं, मेरी हर वीडियोस को रेगुलरली देख रहे हैं। मैं इस कम्युनिटी को ख़राब बिल्कुल भी नहीं करना चाहता। सो मेरे माइंड में ये बात आई कि यार उन लोगों ने पैसा तो दे रखा है, why not extend the service for a month free of cost. जैसे फॉर एग्जांपल किसी ने अगर मंथली सब्सक्रिप्शन ले रखा है तो उसको एक महीने के लिए एक्सटेंड कर दिया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट के लिए, एंड उन लोगों को आराम से तमीज़ से दोबारा प्रोवाइड होगा, ठीक है। इसके अलावा मैंने ये, ये जब ये प्लानिंग मैं कर रहा था कि उन लोगों को एक अच्छी अनाउंसमेंट मैं प्रोवाइड करवाऊंगा कि वो लोग भी खुश हो जाएं, तो मेरे माइंड में आया वाई नॉट यू पीपल, आप लोगों को भी क्यों ना दिया जाए। अगर उन लोगों को फ्री में हो रहा है तो आप लोगों को भी अगस्त के महीने में फ्री ऑफ कॉस्ट हमारी तरफ से प्रोवाइड होंगे, स्विंग ट्रेड्स हो जाएं, ऑप्शन ट्रेड्स हो जाएं, कोई भी ट्रेड्स जो मुझे दिख रहे हैं, जो मैं ले रहा हूं, वो आप लोगों को दिए जाएं। सो अगर आपको करना क्या है, आप लोगों को सबसे पहले नीचे डिस्क्रिप्शन पे एक TELEGRAM का लिंक मिलेगा, हमारे TELEGRAM का चैनल का लिंक है, उसे ज्वाइन करिए, क्योंकि सारे ट्रेड्स जो अपकमिंग मंडे आ रहा है ना, अपकमिंग मंडे से आप लोगों को on a regular basis every day आप लोगों को वहां पर हमारे स्विंग ट्रेड्स, हमारे ऑप्शन ट्रेड्स, कोई भी ट्रेड अगर इंट्राडे भी होता है, सब कुछ दिया जाएगा चार्ट सेटअप्स के साथ, एवरीथिंग। प्लस गाइस एक स्पेशल चीज और है आप लोगों के लिए, प्लस एवरी संडे वेबिनार। मैं श्योरिटी अभी नहीं दे पाऊंगा, बट मुझे अगर टाइम मिलेगा तो मैं संडे रखूंगा, वरना उसे शिफ्ट करके हम लोग सैटरडे या फ्राइडे भी रख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मैं अभी अगस्त के महीने में भी दिल्ली शिफ्ट हो रहा हूँ, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जाएगा अगर मुझे टाइम नहीं मिल पाया। तो कोई भी टाइम मिलेगा तो आप लोगों के साथ फ्री वेबिनार होगा एवरी संडे, चार दिन, मतलब एवरी संडे तो मतलब चार दिन होगा मंथ में, तो वो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल और बेनिफिशियल है, ठीक है। तो प्लीज़ अगर आप लोग ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप लोगों को कोई फॉर्म फिल नहीं करना, कुछ नहीं करना, सिर्फ TELEGRAM चैनल ज्वाइन करना है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को ये अनाउंसमेंट बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। अगर आप लोग ज्वाइन हो रहे हैं हमारे साथ तो एक छोटी सी चीज़ है जो मैं शेयर करना चाहूँगा, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आप करना चाहते हैं तो अच्छी बात है, अदरवाइज आपके ऊपर है वो, ठीक है। आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि मैं एंजल ब्रोकिंग को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहा हूँ, ठीक है। क्या रीज़न है इसको प्रमोट करने का एंड क्यों कर रहा हूँ? जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं एक स्विंग ट्रेडर हूँ, मेरी जो ज़्यादातर कम्युनिटी है वो भी एक स्विंग ट्रेडर की है, ठीक है। एंजल ब्रोकिंग एक ऐसा स्पेशल फीचर प्रोवाइड करवाता है जिसके थ्रू मैं आराम से स्विंग trading कर पाता हूँ विद लेस कैपिटल, ठीक है। लेस कैपिटल किस तरीके से, स्विंग trading में क्या होता है कि हमें एक स्टॉक को एक दिन से ज़्यादा रखना पड़ता है। तो अगर हम लोग ज़ीरोधा या फायर्स या इन चीज़ों में काम करते हैं तो हमें पूरा का पूरा अमाउंट डिपॉजिट करना पड़ता है और तभी हम वो शेयर ले सकते हैं। स्विंग trading एंजल ब्रोकिंग में कैसा होता है कि उस पर एक फीचर है मार्जिन का। अगर आपके पास एक लाख रुपए हैं तो आप पाँच लाख रुपए के शेयर्स खरीद सकते हो, वो भी डिलीवरी बेसिस पे, ठीक है। आप उसे एक महीना रखना चाहो, दो दिन रखना चाहो, तीन महीने रखना चाहो, आप रख सकते हो। वो एक कुछ चीज़ चार्ज करती है, वो एक इंटरेस्ट चार्ज करती है ऑन अ रेगुलर बेसिस, जो कि है zero point zero five percent. मतलब अगर महीने का मान के चले तो एक से डेढ़ परसेंट, जो कि बहुत कम है according to our profits we can earn, ठीक है। सो यहाँ पर मैं आप लोगों से इसीलिए कह रहा हूँ, नीचे पहला लिंक आप लोगों को एंजल ब्रोकिंग का मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने एंजल ब्रोकिंग का अकाउंट ओपन नहीं करवाया तो आप लोग करवा सकते हैं, आधे घंटे में अकाउंट ओपन हो जाएगा, दो घंटे के अंदर आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड भी मिल जाएगा। अगर आपके पास ऑलरेडी है एंजल ब्रोकिंग तो भी कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप सोच रहे हो कि आपके पास सफिशिएंट फंड है, आप ज़ीरोधा के अंदर कर सकते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मैं सिर्फ आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि ये मेरे लिए जब एक बेनिफिशियल आ चुका है तो आप लोगों के लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को ये बात समझ में आई होगी। अगर आप लोगों को ये अनाउंसमेंट पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को एक बार पॉज करके लाइक बटन क्लिक कर दीजिए, हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर दीजिए।
मैं बहुत इंफॉर्मेशन और नॉलेजेबल इंफॉर्मेशन आप लोगों के सामने प्रेजेंट करते रहूंगा। Thank you guys. अब बात करते हैं फ्राइडे की मार्केट पे। सो फ्राइडे की मार्केट है कल, और किस तरीके से ट्रेड लेना है, कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, क्या मार्केट का सिनेरियो हो सकता है, बात करते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर आगे चल के, और देखते हैं कि किस तरीके से मार्केट का रिएक्शन रह सकता है कल के trading सेशन के अंदर। तो चलते हैं अपने trading सेटअप पे और देखते हैं किस तरीके से मार्केट काम कर सकती है। सो, हमारा सबसे पहला स्टॉक है मेट्रोपोलिस। मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर, ये स्टॉक मैंने क्यों सजेस्ट करा है, इसके पीछे बहुत सारे रीजंस हैं, टेक्निकल रीजंस हैं। सबसे पहले अगर आप देखेंगे ये एक रेंज के अंदर काम कर रहा था। इस रेंज का इसने इस लेवल पे एक ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद it gave a retest and retest के बाद बहुत शार्पली अप मूव दी है। इसके अलावा मैं थोड़ा सा जूम करता हूं, आप देख रहे हैं ये वाली एक ट्रेंड लाइन और आ रही है। इस ट्रेंड लाइन का इसने यहाँ पर एक ब्रेकआउट दिया, रीटेस्ट करा एंड यहां पर कंसोलिडेट करा। आप देख रहे हैं after giving a very good breakout it consolidated almost two months, for two months it consolidated and finally it gave a very good breakout. Metropolis ने एक बहुत बढ़िया ब्रेकआउट दिया है। इस पैटर्न को हम लोग बोलते हैं फ्लैग एंड पोल पैटर्न। दूसरी चीज, अगर एक रेंज का ऑलरेडी ब्रेकआउट देके दोबारा रेंज बनाता है और उसका ब्रेकआउट देता है तो वहां पर जो मूवमेंट आती है स्टॉक पे बहुत ज्यादा अच्छी आती है और बहुत ज्यादा तेजी से आती है। ये स्टॉक मुझे लगता है कि अच्छे रिटर्न्स आने वाले टाइम पे जरूर दे सकता है। स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर रख सकते हैं। एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट दिया है, प्लस एक मल्टीपल रेजिस्टेंस को सपोर्ट मान के कंसोलिडेट करके एक ब्रेकआउट दिया है। मेट्रोपोलिस स्टॉक आप लोगों को अच्छे रिटर्न दे सकता है। इसके जो मैं टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो मैं टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूँ ऑलमोस्ट टू फिफ्टी रुपीज़ ऊपर। सो ऑलमोस्ट अगर मैं मान के चलूँ तो मुझे लगता है thirty two hundred, thirty three hundred तक ये स्टॉक ईजिली जा सकता है। स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं, मुझे लगता है अच्छे रिटर्न्स ये दे सकता है। मेरा दूसरा स्टॉक है दालमिया शुगर। दालमिया शुगर मेरे माइंड में आया कैसे और मैंने ये कैसे देखा कि ये स्टॉक मतलब मेरा जो पोर्टफोलियो है, जो मेरा लॉन्ग टर्म का पोर्टफोलियो है, उस पर मतलब आज मैं अपना फ्रेश कर रहा था और चेक कर रहा था क्या क्या परफॉर्मेंस रही। तो ये वाला जो पर्टिकुलर स्टॉक है ये ऑलमोस्ट मुझे 150% का रिटर्न दे रहा है। मैं अभी दिखाता हूँ जहां पर मैंने इस पर बाइंग कर रखी थी ऑलरेडी, मुझे 150 टू 160 के आसपास परसेंट का ये ऑलरेडी रिटर्न दे रहा था। तो मैंने सोचा एक बार चेक करें कि एग्जिट करने का टाइम तो नहीं आ गया, बट जब मैंने चेक करा तो इस पर एक एंट्री दोबारा बन रही है। सबसे पहले आप देख सकते हैं स्टॉक का नाम है दालमिया शुगर। ये देखिएगा क्या करता है ये स्टॉक, एक अप ट्रेंड के अंदर काम करता है, ऊपर जाता है, हल्का सा रिट्रेसमेंट लेता है, अगेन इट मूव्ड अप, फिर ऊपर जाता है, फिर एक हल्का सा रिट्रेसमेंट लेता है, दोबारा ऊपर चले जाता है, फिर हल्का सा रिट्रेसमेंट लेता है। अब यहां पर इसने देख रहे हैं एक रेंज डेवलप करी, ये कंसोलिडेट करा। अब आप देखिएगा एक शार्प अप मूव कंसोलिडेट करा और एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे और ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है। ये पर्टिकुलर जो पैटर्न होता है इस पैटर्न को हम लोग कहते हैं फ्लैग एंड पोल पैटर्न। अब आप देखिएगा, अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं मुझे क्यों लग रहा है कि इसी ब्रेकआउट पे ये दे सकता है। ये वाली कैंडल देख रहे हैं जो बड़ी वाली कैंडल बनी है, इंडिसाइसिव कैंडल, इसको एग्जैक्ट छुई थी, पूरी नीचे चले गई।
अब क्या होता, अगर ये इस बड़ी वाली कैंडल बनी है तो मतलब ये एक रिवर्सल होता है, इसे नीचे जाना चाहिए था, बट एक्चुअल में अगले दिन दो दिन बाद ही शार्प रिकवरी आ गई, तो मतलब ये जो स्टॉक है वो नीचे जाने में ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितना ऊपर जाने में एक्साइटेड है, ठीक है। सो आप वॉल्यूम्स भी देख सकते हैं, वॉल्यूम्स भी आज के trading सेशन के अंदर बहुत अच्छे से राइज करे हैं। आई थिंक ये अच्छी मूवमेंट दे सकता है। Right now the current price is four eighty five rupees का, आप फोर एटी एट रुपीज़ के ऊपर इसे बाय करके चल सकते हैं। मुझे लगता है ये five hundred and ten, five hundred and twenty rupees तक का टारगेट दिखा सकता है ये स्टॉक आपको। मेरे पास स्टिल होल्डर, मैं दिखाता हूँ मैंने कहाँ बाय करा था। ये देख रहे हैं, मैंने इस ब्रेकआउट पे, इस ब्रेकआउट पे बाय नहीं करा था, मैंने बाय करा था जब ये जो डबल टॉप था इस डबल टॉप के ऊपर गया था। ये जो कंसोलिडेशन देख रहे हैं ना, ये कंसोलिडेशन था पाँच साल का, पाँच से छह साल का ये कंसोलिडेशन था। Let me show you, November 2015 को और ब्रेकआउट आता है 21 पे, तो मतलब ऑलमोस्ट 6 साल का ये कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट था। और मैंने इस ब्रेकआउट पे भी बाय कर सकता था, बट मैंने ऊपर बाय करा जब ये डबल टॉप ब्रेक हुआ। एंड मेरे पास तब से है और मेरे को आराम से 160 या 150, मुझे आइडिया नहीं कितने परसेंट रिटर्न दिख रहा था। लेट मी शो यू, इधर ही कहीं मैंने बाय करा होगा, तो जो टॉप है वो है ऑलमोस्ट यस 157% का रिटर्न मुझे अभी भी दिखा रहा है, ठीक है। मुझे अभी भी लगता है इस पर एक अपसाइड बाकी है, स्टॉक को आप लोग अभी भी होल्ड करके रख सकते हैं। सो, हमारा थर्ड स्टॉक है सन टीवी। सन टीवी पे अगर आप लोग देखेंगे, सबसे पहले आप ब्लैक लाइन पे फोकस करेगा। जो ब्लैक लाइन ट्रेंड लाइन चलती हुई आ रही है, आप देख रहे हैं ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना हुआ है। इस हेड एंड शोल्डर पैटर्न का इसने यहाँ पर ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद मेरे को दोबारा बाय नहीं करना था, मेरे को बाय करना था जब प्रीवियस रेजिस्टेंस, जो प्रीवियस हाई है, स्विंग हाई, वो ब्रेकआउट है। ये आप एक जोन देख रहे हैं, ये मैंने एक जोन क्रिएट कर रखा है, ये इसका एक प्रीवियस स्विंग हाई है। अब आप देखेंगे नीचे आया, रीटेस्ट करा, दोबारा ऊपर गया और यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। ऑलमोस्ट तीन महीने से ये इसी लेवल पे कंसोलिडेट कर रहा है, जो कि 550 560 रुपीस का लेवल है, ठीक है। अब यहाँ पर चांसेस इंक्रीज हो गए हैं इसके ब्रेकआउट देने के, ठीक है। अब अगर मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है, अब आप मान के चलो मैं इसे भी हटा देता हूँ और इसको भी हटा देता हूँ। यहाँ पर आपको क्या देखकर लग रहा है, लेट मी शो यू. मैं इसे थोड़ा सा एक्सटेंड करता हूँ। ये देख रहे हैं, ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न और बना रहा है, देख रहे हैं, एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न और बना रहा है और उसका ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है। वीकली टाइम फ्रेम है, मुझे लगता है स्टॉक बहुत बढ़िया रिटर्न दे सकता है। एक चीज और, अगर ये स्टॉक 570 रुपीस के ऊपर एक दिन भी बंद हो गया, 570 रुपीस के ऊपर एक दिन भी, तो नेक्स्ट टारगेट, सीधा टारगेट इसका 640 रुपीस का होगा। 570 अगर क्रॉस करके क्लोज कर गया, वो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, अगर उसके ऊपर क्लोज कर गया तो नेक्स्ट टारगेट इज 640 रुपीस। तो स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रख सकते हैं आप लोग, तो 550 या 560 के ऊपर भी बाय बना सकते हैं, क्योंकि ये इवेंचुअली ऊपर जाना है, बट किस स्पीड से ऊपर जाएगा वो स्पीड है 570 के ऊपर से, ठीक है। तो इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रख सकते हैं। स्टॉक का नाम है सन टीवी। अब बात करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी के एनालिसिस और देखते हैं किस तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं।
निफ्टी का चार्ट मैंने आपके सामने ओपन कर दिया है। यहाँ पर आपको ऑलरेडी पता है कि ये एक रेंज के अंदर डेवलप था। मैंने आप लोगों को कल बताया था कि जब ये जो एक रेंज है, ये जो छोटी सी पर्पल कलर की रेंज है, अगर इसके ऊपर जाता है और 15 मिनट की कैंडल क्लोज होती है तो आप लोग एक बाय सेटअप जनरेट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर गैप डाउन होता है तो आपको शॉर्ट करना है। यहाँ पर ये एग्जैक्ट इस रेंज के ऊपर जाके क्लोज करी और रेंज पे ही क्लोज करी है। पूरे टाइम जो इसने ट्रेड करा है वो एग्जैक्ट रेंज के ऊपर ही ट्रेड करा है और एग्जैक्ट उसके क्लोज ट्रेड करा है, ऊपर जाने की कोशिश कर ही नहीं पाया ये, ठीक है। तो अब करना क्या, सेम सिनेरियो है फ्राइडे को भी। अगर गैप डाउन ओपन होता है और गैप डाउन ओपन होके आपको क्या करना है, दो कैंडल देखनी है, दोनों कैंडल अगर बियरिश निकलती है, तमीज की बियरिश कैंडल, क्लियर शॉर्ट है। अगर आपको दोनों, अगर ये गैप अप खुलता है और अगर ये पंद्रह हज़ार आठ सौ, आठ सौ दस रुपये के ऊपर जाता है और दोनों फर्स्ट मिनट की, दोनों एक मिनट की जो कैंडल है वो बुलिश होती है, आप लोग बाय कर सकते हो। होता क्या है जनरली जब आप दोनों बुलिश कैंडल देखते हो ना तो आप बाय कर लो। यहाँ पर दो सिनेरियो है, 70% जो चांस होता है कि वो कंटिन्यूसली ऊपर जाएगा, 30% चांस होता है वो एक बार नीचे आएगा, हल्का सा रिट्रेस लेगा और उसके बाद ऊपर जाएगा। क्यों? इसका लॉजिक है, जब गैप अप ओपन होता है तो होता है ना एक बार स्टॉक नीचे आने की कोशिश करता है और फिर ऊपर जाता है तेजी से, तो वही सिनेरियो होता है। अगर दो ग्रीन कैंडल बनती हैं तो आपके पास क्या सिस्टम है, आप थोड़ा सा और पेशेंसली वेट कर सकते हो बाइंग करने के लिए। अदरवाइज आप लोग अगर उसी टाइम बाय करते हो तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा डीप रखना, ठीक है, क्योंकि एक बार तो रिट्रेसमेंट लेने भी आ सकता है। तो ये सिनेरियो होता है। अगर कल गैप डाउन ओपन होता है तो same scenario, gap up open होता है तो सेम सिनेरियो। अभी ये एक रेंज के अंदर है, बट अगर इस रेंज के अंदर आ जाता है तो कोई ट्रेड नहीं करना, ठीक है। सॉरी, इस रेंज में गैप डाउन अगर अंदर आ जाता है तो आप ट्रेड कर सकते हो, फिफ्टी रुपीस का टारगेट लेकर चल सकते हो निफ्टी के अंदर। बैंक निफ्टी के भी बात कर लेते हैं। बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर दिया मैंने आप लोगों के लिए। ये एक रेंज के अंदर था, रेंज में हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया था कि यहाँ पर इसका टारगेट हिट हो गया था एंड इसके बाद ये दोबारा ऊपर जाना स्टार्ट कर रहा था। ऊपर जाने के बाद आप देख रहे हैं ना, ये मैंने एक ब्लैक कलर की लाइन ड्रॉ करी हुई है। इस ब्लैक कलर की लाइन से एक शार्प फॉल आना स्टार्ट हुई थी। ये लेवल है ऑलमोस्ट thirty four thousand seven forty rupees का। अब आपको करना क्या है, अगर कल के ट्रेडिंग सेशन पे thirty four thousand seven forty के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज कर जाती है तो आप लोग तुरंत बाय कर सकते हैं for a target of hundred to one fifty rupees, ठीक है। ऑलमोस्ट मैं जो हाईएस्ट टारगेट मान के चल रहा हूँ, मैं thirty four thousand nine twenty का मान के चल रहा हूँ। जो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है वो सौ रुपये ऊपर ही है। अगर आप लोग thirty four thousand seven forty के ऊपर बाय करते हो तो सौ रुपये ऊपर ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, जहां से एक बार फॉल आ सकता है, जो कि thirty four thousand eight forty के आसपास है, ठीक है। तो हमारे लिए अगर गैप अप ऊपर, मतलब ऊपर ना खुले, अगर हल्के हल्के ऊपर जा रहा है ना तो हमारे लिए अच्छा बाइंग है। बट अगर गैप अप भी खुल जाता है तो हम लोगों को मौके मिलना कम हो जाएंगे अगर हम लोगों को बाय करना है। डाउन साइड पे कैसे कर सकते हो? डाउन साइड पे अगर सौ रुपये नीचे जाता है, अगर सौ रुपये नीचे जाता है और अगर गैप डाउन ओपन होता है तो ट्रेड कर सकते हो। देखिए मार्केट अभी वीक है, गैप डाउन खुलता है तो तो शॉर्ट आराम से कर सकते हैं, अगर गैप अप खुलता है तो हम लोगों को प्राइस एक्शन को समझना पड़ेगा कि बना क्या रहा है। पॉइंट समझ रहे हैं? वीक मार्केट पे तो गैप डाउन पे तो क्लियर शॉर्ट है, वीक मार्केट पे गैप अप पे हम लोगों को प्राइस एक्शन या बिहेवियर समझना पड़ेगा, तो ही हम लोग एक्चुअल ट्रेड कर सकते हैं। आई होप आप लोग मेरा ये वाला पॉइंट समझ गए होंगे। So thank you so much guys for listening to me, listening this whole video. अगर आपको हमारा जो स्पेशल अनाउंसमेंट था पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। और thank you so much guys, आप लोगों ने मेरा साथ दिया इतने टाइम तक, मेरे जो चार पाँच हज़ार लोग जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं, thank you so much guys.